नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम 5 मई 2021 के सभी daily best current affairs question with point to point section complete करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में निम्न में से किस राज्य के द्वारा पत्रकारों को फ्रंट लाइन कोविड नाइन्टीन वॉरियर्स घोषित किया गया है? तो यहाँ राइट आंसर होगा हमारा ओडिशा। देखिए यहाँ हम आगे बढ़ने से पहले एक बात बता देते हैं कि जब सभी को कोविड जो फ्रंट लाइन वर्कर केंद्र सरकार की तरफ से घोषित किए गए थे, पुलिस वाले जो थे, डॉक्टर्स थे, ठीक है, नेता वगैरह थे, इन्हें जो वैक्सीन लगी थी सेना के, बीएसएफ सभी को, तब प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के द्वारा ये रिक्वेस्ट केंद्र सरकार से की गई थी कि पत्रकारों को क्या किया जाए, उन्हें भी फ्रंट लाइन वर्कर में शामिल किया जाए और उन्हें भी वैक्सीन पहले दी जाए। लेकिन इस पर कोई बात नहीं बन पाई केंद्र सरकार और प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के मध्य। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जनवरी 2021 से लेकर अप्रैल 2021 तक देश में छोटे बड़े न्यूज़पेपर, मैगजीन, टीवी चैनल्स के जो 100 पत्रकार हैं उनकी मृत्यु कोविड नाइन्टीन की वजह से हो गई है। और अगर उन्हें फ्रंट लाइन वर्कर माना जाता तो उन्हें भी वैक्सीनेट किया जा चुका होता। ओके, और हम जो देश का चौथा स्तंभ है उसके एक बहुत इंपॉर्टेंट पिलर के कुछ अच्छे लोगों को बचा पाते। क्लियर है? तो याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर किसने, ओडिशा ने बोला है कि जो फ्रंट लाइन वर्कर घोषित किया है किन्हें, पत्रकारों को। तो क्या फैसिलिटी दे रही है इसके तहत ओडिशा सरकार? ओडिशा सरकार जो पत्रकार हैं उन्हें गोपबंधु बंदिका, गोपबंधु बंदिका स्वास्थ्य बीमा योजना जो ओडिशा में चल रही है उसके तहत यहाँ पर जो पत्रकार हैं उन्हें 2 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान कर रही है। याद रखिएगा, गोपबंधु बंदिका स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत इन्हें 2 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा कवर ओडिशा सरकार के द्वारा पत्रकारों को दिया जा रहा है। बात आई है ओडिशा की, तो ये रहा मैप पे ओडिशा। कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर है। राज्यपाल हैं गणेशी लाल, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। कोणार्क का सूर्य मंदिर, ब्लैक पेगोडा ये कहाँ मिलेगा आपको? ओडिशा में मिलेगा। और ये देख रहे हैं आप चिल्का झील, ये भी कहाँ मिलेगी आपको? ओडिशा राज्य में मिलेगी। सबसे लंबा बांध जो है हीराकुंड, ये ओडिशा में महानदी पर मिलेगा आपको। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र ये भी ओडिशा में मिलेगा। और कलिंगा स्टेडियम भी कहाँ मिलेगा आपको? ओडिशा में। ओडिशा की कैपिटल भुवनेश्वर में देश का पहला फायर पार्क बनाया जा रहा है। ओडिशा के राउरकेला में देश का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनाया जा रहा है। तो ये भी पॉइंट आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में चर्चा में रहा नेहरू जूलॉजिकल पार्क निम्न में से कहाँ स्थित है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा, राइट आंसर इज बी नहीं सी होगा। कहाँ पर है? हैदराबाद में है आपका नेहरू जूलॉजिकल गार्डन। ओके, ये क्यों चर्चा में रहा था? तो यहाँ पर जो जानवर हैं, ठीक है, जानवरों में भी मुख्य रूप से कौन है, याद रखिएगा एशियाई शेर। कौन है? एशियाई शेर जो है, आठ एशियाई शेर हैं यहाँ पर नेहरू जूलॉजिकल पार्क हैदराबाद में। यहाँ पर जब इनका टेस्ट किया गया तो ये आठ एशियाई शेर कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव पाए गए। मतलब अब जो कोविड है वो इंसानों के बाद जानवरों में भी पाया जा रहा है। तो यहाँ पर centre for cellular and molecular biology C M C C M B के द्वारा ये बताया गया है कि इन बिल्लियों में, क्योंकि ये सभी किसकी प्रजाति में आते हैं, बिल्लियों की, इन बिल्लियों में R T P C R test क्या पाया गया है, पॉजिटिव पाया गया। अब सी सी एम बी जो है ये क्या करेगा, इनके जीनोम अनुक्रम के लिए नमूनों की विस्तृत जांच करेगा और ये पता लगाएगा कि क्या इनमें जो कोविड नाइन्टीन फैला है, जो स्ट्रेन आया है, वो इंसानों से ही आया है या फिर कोई अलग स्ट्रेन है। ओके, तो ये इस पर रिसर्च की जाएगी। तो याद रखिए कहाँ है नेहरू जूलॉजिकल गार्डन, हैदराबाद में है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में चर्चा में रही मुरहेन योगा मेट किस राज्य से संबंधित है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा असम। किस राज्य से संबंधित है? असम से संबंधित है। योगा मेट है इसलिए चर्चा में है क्योंकि ये मुरहेन जो मेट है ये बायोडिग्रेडेबल है। ओके, मतलब इसको क्या किया जाता है, डिस्पोज किया जा सकता है, ये एनवायरनमेंट के लिए भी मतलब खतरनाक नहीं होगी। ओके, यहाँ के असम की छह युवतियां हैं जो कहाँ पर, दीपोर झील आपने नाम सुना होगा, बहुत ज़्यादा फेमस है दीपोर झील। क्यों फेमस है? क्योंकि ये जो दीपोर झील है असम की, ये आपके आई इसमें रामसर साइट्स में भी शामिल है और प्लस यहाँ पर एक वन्य जीव अभ्यारण्य भी है। और इसी दीपोर झील के किनारे ही रहने वाली छह लड़कियों के द्वारा जल इसको क्या किया गया है, बनाया गया है। तो ये बायोडिग्रेडेबल जो मैट है, इससे इस जल जो झील है इसके आसपास की जो जलकुंभी है उसके खतरे से भी क्या किया जा सकता है, इसे बचाया जा सकता है, इसलिए ये चर्चा में थी। अब असम सरकार इसके विश्व स्तरीय व्यापार के लिए भी काम कर रही है, मतलब इसको विश्व स्तर पर भी बढ़ावा दिया जा रहा है ताकि इसका व्यापार किया जा सके। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस कब मनाया गया है? तो राइट आंसर होगा हमारा चार। जो फायर फाइटर्स होते हैं उनके जीवन की सुरक्षा के लिए, उनके प्रति सम्मान के जागरूकता के लिए ये दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? चार मई को मनाया जाता है। कब से मनाना प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ निन्यानवे से इसको मनाया जा रहा है। इसके साथ ही आपको दो दिवस और याद रखने जो हम चार मई को ही मनाते हैं। एक है कोयला खनिक दिवस, ठीक है, कोयले का जो खनन होता है तो कोयला खनिक दिवस मनाया जाता है, कोयला क्षेत्र में सावधानियां और उनके प्रति जागरूकता। ओके, इसके लिए क्या मनाते हैं? कोयला खनिक दिवस। और इसके साथ ही चार मई को मनाते हैं विश्व अस्थमा दिवस। चार मई को विश्व अस्थमा दिवस मनाते हैं, लेकिन ये इसके साथ एक चीज़ ये है कि मई का जो फर्स्ट ट्यूसडे होगा, पहला मंगलवार जो होता है, उसको सेलिब्रेट किया जाता है विश्व अस्थमा दिवस के रूप में। ओके, और इसकी थीम क्या रही? तो इसकी विश्व अस्थमा दिवस की थीम रही है अनकवरिंग अस्थमा मिसकॉन्सेप्शंस। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। अब देखते हैं हमने मई में अभी तक कौन-कौन से डे मना लिए हैं, तो देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस 1 मई को मनाया, 2 मई को मनाया विश्व टूना मछली जो है उसके संरक्षण का दिवस, 3 मई को मनाया विश्व हास्य दिवस, मई के फर्स्ट संडे को मनाया जाता है हास्य दिवस, 4 मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस, 4 मई को ही कोयला खान दिवस और 4 मई को ही विश्व अस्थमा दिवस मई के फर्स्ट ट्यूसडे को मनाया जाता है। उसकी थीम क्या है? अनकवरिंग अस्थमा मिसकॉन्सेप्शंस। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारतीय सेना ने किस राज्य में 56 के वी ए की पहले सौर ऊर्जा दोहन संयंत्र का उद्घाटन किया है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा, right answer is A, Sikkim. Sikkim में भारतीय सेना के द्वारा इस पहले सौर ऊर्जा दोहन संयंत्र का उद्घाटन किया गया है। किस राज्य में? सिक्किम। और सिक्किम के भी उत्तरी सिक्किम में इसका उद्घाटन किया गया है, याद रखिएगा। ओके, किसकी सहायता से? तो आईआईटी मुंबई की सहयोग से ये योजना पूरी की जा रही है, आईआईटी मुंबई के सहयोग से। ठीक है, इससे क्या होगा, सेना ने किया है इसका उद्घाटन, तो ध्यान रखिए सेना को भी इससे लाभ होगा। जो सिक्किम के उत्तर में पाए रहते हैं जो सैनिक, उन्हें यहाँ पर इस सौर ऊर्जा से अत्यधिक लाभ मिलेगा और ये योजना पर्यावरण के अनुकूल भी होगी, तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में जारी आईसीसी की वनडे क्रिकेट रैंकिंग में भारत किस स्थान पर रहा है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा तीसरा, ओके, मतलब सी। आईसीसी की जो ओडीआई रैंकिंग है उसमें टीम की रैंकिंग में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तीसरे स्थान पर है। और पहले स्थान पर कौन रहा है? न्यूजीलैंड। ओके, न्यूजीलैंड किसके स्थान पर आ गया है? इंग्लैंड के स्थान पर आ गया है न्यूजीलैंड। और दूसरे स्थान पर तो इंग्लैंड है, तीसरे पर कौन है? इंडिया है। इसके साथ ही आईसीसी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल जो रैंकिंग है, आईसीसी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल जो रैंकिंग है उसमें टीम इंडिया का स्थान दूसरा अभी भी बरकरार है। कौन से स्थान पर है टीम इंडिया? दूसरे स्थान पर, ये अभी भी बना हुआ है, याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, किस मंत्रालय के द्वारा उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना चलाई जा रही है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा, right answer is D, electronic एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय चला रहा है उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना। ओके, क्या है इस योजना के अंतर्गत? तो जो उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना है इसके अंतर्गत जो आईटी हार्डवेयर होते हैं उनके लिए ये योजना मुख्य रूप से चलाई जा रही है, जिसके अंतर्गत कुल 19 कंपनियों ने आवेदन दिए हैं। किसके तहत? उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना के तहत। इससे इलेक्ट्रॉनिक जो विनिर्माण है उसको बढ़ावा दिया जाएगा। ओके, और जो पी I P L I है, प्रोत्साहन लिंक्ड परियोजना, इसके तहत भारत को न सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक उद्योग विनिर्माण में प्रतिस्पर्धी बनाएगा विश्व स्तर पर, साथ ही भारत इस क्षेत्र में आत्मनिर्भर भी बनेगा। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में सोरोपोड्स की 100 मिलियन वर्ष पुराने हड्डियां खोजी गई हैं? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा क्या है, D, D is right answer, Meghalaya. देखिए पहले तो आपको ये पता होना चाहिए सोरोपोड्स क्या होते हैं। ये डायनासोर की ही एक प्रजाति होती है सोरोपोड्स। इसमें क्या होता है तो याद रखिए सोरोपोड्स लंबी गर्दन वाले, दिख रहे हैं आपको, ये लंबी गर्दन वाले होते हैं, लंबी पूंछ होती है इनकी, इनके शरीर के बाकी हिस्सों की अपेक्षा छोटे सिर होते हैं। ठीक है, सिर क्या होता है, छोटा होता है और चार मोटे पैर होते हैं, ये दिख रहे हैं आपको। ठीक है, तो ये क्या कहलाते हैं, सोरोपोड्स कहलाते हैं। कहाँ खोजा गया है ये 100 मिलियन वर्ष पुराना सोरोपोड्स? तो ये खोजा गया है मेघालय में। इससे पहले जो डायनासोर की विभिन्न प्रजातियां हैं वो गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु राज्यों में खोजी जा चुकी हैं। तो ये भी आप याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में श्री जगमोहन का निधन हो गया, वह निम्न में से किस राज्य के पूर्व राज्यपाल रह चुके थे? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा right answer is B, Jammu Kashmir के राज्यपाल रह चुके थे। कौन? जगमोहन। इनका हाल ही में दिल्ली में निधन हो गया। और ये भी याद रखिएगा कि दिल्ली के उपराज्यपाल भी रह चुके थे। क्या थे? दिल्ली के उपराज्यपाल, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल। और अटल बिहारी वाजपेयी जी का जो मंत्रिमंडल था उसमें ये केंद्रीय संचार, शहरी विकास, पर्यटन और संस्कृति मंत्री भी थे। कौन? जगमोहन। ओके, इनका हाल ही में निधन हो गया है। इन्हें 1971 में क्या मिला था? पद्मश्री दिया गया था 1971 में। 1977 में 1977 में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था और 2016 में इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। तो तीनों ही सर्वोच्च जो सम्मान है वो इन्हें प्राप्त हो चुके थे। ओके, नेक्स्ट है, अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए हैं फ्रेंड्स तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे वीडियो के सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। आप हमें सभी Social Media प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं और इस लेक्चर की या इससे पहले कि किसी भी लेक्चर्स की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए तो शुरू करते हैं पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार के द्वारा कोरोना वायरस नमूनों की जीनोम सीक्वेंसिंग करने के लिए IGIB institute of genomics and integrated biology से संपर्क किया गया है। तो महाराष्ट्र सरकार क्या कर रही है? कोरोना वायरस के नमूनों की जीनोम सीक्वेंसिंग करवा रही है, याद रखिएगा ये। हाल ही में आरबीआई के चौथे डिप्टी गवर्नर कौन बने हैं? टी रवि को नियुक्त किया गया है। हाल ही में दिल्ली छावनी के बेस अस्पताल में कोविड 19 से तंजानिया के राजनयिक की मृत्यु हुई। और देखिए पहली बार ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, पहली बार किसी विदेशी और साथ ही राजनयिक की भारत में कोविड 19 के कारण मृत्यु हुई है। तो याद रखिएगा कहाँ के हैं वो, तंजानिया देश के हैं। 3 मई को प्रतिवर्ष विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, हम ये पढ़ चुके हैं, ये रिवीजन वाला सेक्शन भी होता है हमारा, याद रखिएगा। इसकी थीम क्या थी? तो थीम थी सूचना से जन कल्याण। ओके, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी क्या किया जाता है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जारी किया जाता है, जिसमें 180 देशों में हमारे भारत देश की क्या रैंक रही? 142 रही, याद रखिएगा। नेक्स्ट है कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस ने हाल ही में अपना मैनेजिंग डायरेक्टर महेश वाला सुब्रमण्यम को नियुक्त किया है। अमिताभ चौधरी को हाल ही में एक्सिस बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। टीबी सोमनाथ इनको हाल ही में वित्त सचिव नियुक्त किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बिलीव इन सपोर्ट अभियान की brand ambassador PV Sindhu shuttler हैं पीवी सिंधु और मिशेल ली ये कनाडा की शटलर है, इन दोनों को चुना गया है ब्रांड एम्बेसडर, याद रखिएगा बिलीव इन सपोर्ट। तो ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा आपको? लुजान स्विट्जरलैंड में। और इसके जो अध्यक्ष है वो कौन है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के? थॉमस बक हैं। कौन है? थॉमस बक। और जो बैडमिंटन एसोसिएशन है उसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? कुआलालंपुर मलेशिया में। तो ये भी बिल्कुल याद रखिएगा, भूलिएगा मत। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश ने वर्ष 2021-22 में 2.08 लाख नल जल कनेक्शन प्रदान करने की योजना बनाई है। और ये जो सभी राज्य नल जल कनेक्शन योजना बना रहे हैं, ये केंद्र सरकार की योजना है। कौन सी? जल जीवन मिशन। कब प्रारंभ हुआ था? 15 अगस्त 2019 को। के आदेश अनुसार वर्ष 2024 तक देश के सभी घरों में नल से जल आपूर्ति सुनिश्चित करना है। और देश का पहला न, हर घर नल राज्य कौन सा बना है? तो ये बना है गोवा। बिल्कुल मत भूलिएगा, अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में नेट जीरो उत्पादक मंच में शामिल होने वाला देश कौन सा बना है? तो ये बना है सऊदी अरब। इससे पहले कौन कौन थे? नॉर्वे, अमेरिका, कनाडा, कतर इसमें शामिल हो चुके हैं। उद्देश्य क्या है जीरो नेट जीरो उत्पादक मंच का? तो इसका उद्देश्य है जितना कार्बन उत्सर्जन वातावरण में किया जा रहा है इन देशों में, उतना ही कार्बन उत्सर्जन वातावरण से हटाया जाना। ओके, अगर जितना भी कार्बन उत्सर्जन इन मनुष्यों के द्वारा या देश विशेष के स्तर पर देखा जाए वो कर रहे हैं, तो उसको हटाने के भी वो उतने ही प्रयास करेंगे। ओके, मतलब क्या होना चाहिए? नेट जीरो, अ, कार्बन एमिशन का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट, हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के कार्यकारी अध्यक्ष किसे बनाया गया है? प्रफुल्ल चंद प्रफुल्ल चंद पंत को बनाया गया है। इन्होंने किसका स्थान लिया? तो एच एल दत्तू का स्थान लिया है। एच एल दत्तू क्या हो चुके हैं? रिटायर्ड हो चुके हैं। ओके, याद रखिएगा।
बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर वैशाली हिवासे बनी है, याद रखिएगा। कोलकाता हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस राजेश बिंदल बने हैं। वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कृति करंत बनी है। हाल ही में श्रीलंका के क्रिकेट प्लेयर कौन थिसारा परेरा ने रिटायरमेंट की घोषणा कर दी। ये श्रीलंका की क्रिकेट टीम के कप्तान भी रह चुके हैं और ये श्रीलंका के पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने छह बॉल पर छह छक्के लगाए थे, इसलिए भी आप इन्हें याद रखिएगा। हाल ही में स्नूकर में चौथी बार चैंपियन कौन बन गए? मार्क सेल्बी बन गए। किस देश से हैं मार्क सेल्बी? यूनाइटेड किंगडम से हैं। किस देश से हैं? यूनाइटेड किंगडम से हैं। ओके, कल की वीडियो में आपसे पूछा गया था निम्न में से किसके द्वारा भारत में ऑक्सीजन से भरे कंटेनरों के शिपमेंट के लिए ऑपरेशन समुद्र सेतु लॉन्च किया गया है। तो यहाँ हमारा राइट आंसर था ए, भारतीय नौसेना के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। आज का आपका क्वेश्चन है, हाल ही में निम्न में से किस राज्य के द्वारा अस्पतालों में ऑक्सीजन की बर्बादी रोकने के लिए ऑक्सीजन नर्सों की नियुक्ति करने का फैसला लिया गया है? आई होप आप सभी लोग आंसर करेंगे। Okay friends, thanks for watching and take care.